दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बर फिर से आपकी गैजट से भरी हुई दुनिया न्यू टेग गैजट में और इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसी कूल इन्वेंशन्स के बारे में जिनको देखकर आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाल दोस्तो आजकर घरों में ऐसे काफी सारे अप्लाइंस होते हैं जिने के आप रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन इतने सारे रिमोट को समालना भी कोई बड़ी बात नहीं होती तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक ऐसा रिमोट जिससे कि आप अपने घर के हाथ एप्लाइंस को कंट्रोल कर पाएंगे दोस्तों ये एक ऐसा मटी रिमोट होता है जिसमें अलग-अलग डिवाइजस के लिए अलग-अलग ऑप्शन दे रखे होते हैं लेकिन अच्छी बार तो ये होती है कि इसमें किसी भी डिवाइज को कंट्रोल करने के कर रहे गए हूं और एक ऐसी डिवाइस चाहते हैं जिससे कि आप कई सारी डिवाइजस को कंट्रोल कर सकें तो ये गैजट एक तम पर्फेक्ट रहेगा आपके लिए दोस्तों आपने गेम से वगेरा में पैरा ग्लाइडिंग की होगी लेकिन अगर आप रियल लाइप में ऐसा कुछ करना चाहते हैं तो ये काफी जगदा एडवेंचरस होता है लेकिन आप जो गैजट में आपको दिखाने वाला हूँ उससे आप ये काम रियालिटी में तो कर सकते हैं लेकिन बस अरते ये एक छोटा सा ट्वाइ होता है इसके साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल मिलता है जिससे कि आप इस पैराग्लाइडर को कंट्रोल कर पाएंगे और आपको एकदम PUBG वाली फिलिंग आने वाली है इस गैजट के साथ तो अगर आप भी अपने बच्चों के लिए एक ऐसा छोटा सा ड्रोन चाहते हो जो की एकदम पैराग्लाइडर जैसा दिखने में लगता हो तो इस गैजट को एक बार ट्राइ करके देख सकते हैं बेटल वाइजर सन ब्लॉकर दोस्तो कार बगेरा में अगर सामने से धूप पर दई हो विंडशील्ड पर तो ऐसे में ड्राइविंग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है हाला कि इसके लिए कार में वाइजर्स दे रखे होते हैं जिनका आप इस्तिमाल करते हैं लेकिन उनसे कहीं न कहीं दिक्कत ये होती है कि वो आपकी व्यू को हलका सा ब्लॉक कर देते हैं जिसकी वज़े से आप कार में पूरी तरीके से दूर तक कर नहीं देख पाते लेकिन अगर आप चाहें तो इस्तिमाल कर सकते हैं इस gadget का जिसे खास तोर पर इसी काम के लिए बनाया गया है दोस्तो इस gadget की खास बात ये होती है कि ये पूरी तरीके से UV protected एक shield होती है जिसका इस्तिमाल कर सकते हैं आप अपने wiser के साथ और वहीं इसका installation भी काफी ज़्यादा आसान होता है आप अपने normal wiser के साथ ही इसे setup कर पाएंगे तो अगर आपके साथ ये कुछ ऐसा होता हो तो एक बर इसे try करके जरूर देखेगा Caesar portable scanner दोस्तो scanners की जरूवत तो हम सभी को पढ़ती रहती है क्योंकि आए दिन कोई न कोई document scan करना होता है लेकिन जो normal scanners market में available है उनका एक fixed size होता है यानि कि उनमें एक limited size के document को ही scan करा सकते है लेकिन अगर आप इस्तेमाल करते हैं इस gadget का तो इसमें ऐसा कोई भी जंजट आपको देखने को नहीं मिलेगा दोस्तो इस gadget की खास बात ये होती है कि इसमें scanner की जगे एक चोटा सा sony का camera लगा होता है जो की काफी high resolution का होता है और साथ ही इसकी खास बात ये होती है कि इसमें आप किसी भी तरीकी की books वगएर को भी आसानी से scan कर पाएंगे क्योंकि इसका advanced algorithm में आपके book के pages को पूरी तरीके से scan करेगा और उन्हें flat mode में ही आपको show करेगा और दोस्तो इसके साथ आपको एक app भी देखने को मिल जाएगा जहां पर आप सारे scan document को देख सकते हैं और अपने family friends से share कर पाएंगे दोस्तो मसाज की जरुवत हमें तब परती है जब हमारे जो muscles होती है उनमें जो veins होती है उनमें blood circulation प्रॉपरली नहीं हो पाता लेकिन अगर हम regularly massage लेते हैं तो उनमें blood flow एकदम सटीक तरीके से होता है जिससे कि हमें हमेशा एक्टिवनेस से feel होगी तो अगर आप ये काम घर पर ही करना चाहते हैं तो एक बार इस gadget को try करके देख सकते हैं दोस्तो इसे खास तोर पर इस तरीके से बनाया गया है कि इसे आप single hand यूज़ कर पाएंगे यानि कि सिर्व एक ही हाथ से इस पूरी machine को control करके आप अपनी body की massage कर सकते हैं अगर बात करी जाए इस तरीके का gadget खास तोर पर उन लोग के लिए important हो जाता है जो कि जिम वगएरा करते हैं या फिर उन लोग के लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है जिनकी body में कहीं न कहीं pain हो रहा हो तो इस gadget की मदद से आप आसानी से उसे ठीक कर सकते हैं दोस्तो अगर आप अपने computer पर कोई एक ऐसा specific task कर रहे हूँ जिसमें कि आपको एक अलग desktop की जरूरत पड़े तो ये gadget आप ये लिए काफी ज़दा काम आएगा अलाकि आप एक ही screen से अलग-अलग तरीके के desktop को use कर सकते हैं लेकिन normally ऐसे काम करना थोड़ा सा tough हो जाता है लेकिन अगर आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस gadget का जो की screen sharing के लिए एकदम perfect रहेगा इस gadget की खास बात ये होती है कि इसमें 3000 mh की एक battery inbuilt होती है और साथ ये पूरी तरीके से dependent gadget होता है यानि कि इसे इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको किसी भी तरीके की power source वगरा देने की ज़रुवत नहीं पड़ेगी वहीं इसमें site की तरफ आपको HDMI और type C ports भी देखने को मिल जाएंगे जिसकी मदद से आप आसानी से screen share करा सकते हैं तो अगर आपका भी कम काफी ज़दा पेचीदा हो और आपको भी एक अलग से screen की ज़रुवत परती हो तो ये portable screen आपकी काफी ज़दा मदद करेगी दोस्तो आज कल कस्टमाइज प्रोड़क्ट का चलन काफी ज़दा तेजी से बढ़रा है लेकिन नॉर्मली प्रोड़क्ट से काफी ज़दा महंगे होते हैं ये कस्टमाइज प्रोड़क्ट लेकिन अगर आपके दिमाग में भी कुछ ऐसा चल रह हो तो एक बर इस gadget को ट्र place भी कर पाएंगे और साथ ही इसका use करके आप अलग-अलग तरीके की designs को भी print कर पाएंगे इसके साथ आपको एक इसका official app मिल जाता है जहाँ पर काफी सारी designs वगरा store रहेंगी और साथ ही काफी सारी arts वगरा को भी create करा जा सकता है इस app की मदद से तो दोस्तो अगर आप भी चाहते हैं ऐसे product खरीदना जिसमें आपका नाम लिखा हो या फिर आपकी thoughts वगरा हो तो एक बर इस gadget को try करके देख सकते हैं गफगन दोस्तो stage management काफी ज़दा जरूरी होता है और अगर आपने भी कुछ ऐसा कभी किया हो तो एक बर इस gadget के बारे में जरूर सूचके देखेगा दोस्तो अक्सर ऐसा देखा जाता है कि stage पर काफी सारे wires बगरा होते हैं और किसी कभी pair अगर इन wires में फच जाए तो काफी ज़दा दिक्कत हो सकती है तो दोस्तो इसके लिए आप इस गैजट का जो की खास तोर पर इसी काम के लिए बनाया गया है इस gadget के मदद से आप आसानी से इन wires को collect करके उनके ऊपर tape कर सकते हैं और साथ ही ये काम इतना जल्दी हो जाता है कि आपको पता भी नहीं चलेगा नॉर्मली तो आप ऐसे भी taping कर सकते हैं लेकिन वो थोड़ी से उल्जन वाली होती है लेकिन इस gadget के मदद से ये काम बहुत ही आसानी से किया जा सकता है दोस्तो अगर आप अपने किसी pet के साथ selfie लेना चाहते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा सरदर्दी वाला काम होता है क्योंकि इंसानों पे तो आपका यकीनन कंट्रोल होता है लेकिन किसी भी pet को कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो दोस्तो एक बार आप इस gadget को try करके देखिएगा यकीनन आपको positive result देखने को मिलेगे दोस्तो ये एक ऐसा stand type का होता है जिसमें उपर की तरफ आप ball को लगा सकते है और ये ball काफी जदा attractive होती है यानि कि एक बार आपका pet इसे जरूर देखेगा जिस time में आप आसानी से selfie को click कर सकते हैं दोस्तो ये एकदम देशी तरीका होता है किसी का भी ध्यान अपनी तरफ कीचने का लेकिन pet की अगर बात हो तो उन्हें इस तरीके की colorful balls काफी जदा पसंद आएंगी तो दोस्तो अगर आप भी selfie lover हो और अपने pet के साथ selfie लेना चाहते हैं तो ये gadget एकदम perfect रहेगा खास आपके लिए फिलिप्स Pico Pox Projector दोस्तो अभी तक आपने जो प्रोजेक्टर देखे होंगे वो size में काफी जदा बड़े और भारी भर कम होते हैं और साथ ही आपको ने कहीं भी आसानी से लेकर carry नहीं कर सकते लेकिन अगर आप एक ऐसा प्रोजेक्टर चाहते हैं जिसका इस्तिमाल आप personal use के लिए कर सके तो Philips का ये प्रोजेक्टर आपको काफी जदा पसंद आने वाला है दोस्तो इस प्रोजेक्टर की खास बात ये होती है कि ये एक Android operating system based प्रोजेक्टर होता है यानि कि इसका जो interface आपको देखने को मिलेगा वो बिल्कुल एक smart TV का देखने को मिलने वाला है साथ ही आप इसकी मदद से YouTube और Netflix जैसे apps का भी इस्तिमाल कर पाएंगे वहीं दोस्तो इसमें एक चोटी सी battery भी inbuilt होती है जो कि आपको 3 hours का backup देती है यानि कि power source ना होने की condition में आप इसे battery से भी इस्तिमाल कर पाएंगे वहीं दोस्तो इसमें किसी arm projector की तरह आपको mirroring के भी option दे रखे होते हैं यानि आप अगर चाहें इससे अपने laptop या फिर mobile phone की screen को mirror कराना तो वो भी बहुती आसानी से किया जा सकता है इस projector की मदद से Glorious Model O Gaming Mouse दोस्तो अगर आप gaming का shock रखते हैं तो इस्तिमाल कर सकते हैं इस खास mouse का जिस तरीके से gaming keywords वगरा market में available है ठीक उसी तरीके से ये mouse भी आपको मिल सकते हैं बहुती आसानी से वैसे तो ये किसी भी एक normal gaming mouse की ही तरह होता है जहां पर आपको कुछ specific controls वगरा भी देखने को मिलेंगे लेकिन अगर बात इसके look की करी चाहे तो वो काफी ज़दा अलग रहता है किसी भी normal mouse से दोस्तो इसके अंदर RGB LED lights लगी होती है जो की अपने color को change करती है और इसके look को भी कुछ इस तरीके से बनाय गया है कि ये देखने में काफी ज़दा cool नजर आता है तो दोस्तो अगर आप भी एक ऐसा mouse purchase करना चाहते हैं जिसका इस्तेमाल आप gaming purpose कर सकें तो ये mouse एकदम perfect रहेगा आपके लिए दोस्तो अगर आपके घरों में या फ्लैट की parking में cycle कड़ी करने की थोड़ी सी कम जगय हो तो एक बर आप इस gadget को try करके देख सकते हैं क्योंकि दोस्तो इस gadget की खास बात ही होती है कि एक ऐसी चोटी सी lift होती है जिसमें आप cycle के आगे वाले पईये को फसा कर उपर की तरफ lift कर सकते हैं जिससे की cycle vertically पार्क हो जाएगी वहीं दोस्तो इसे use करना भी बेहत आसान होता है आप जैसे ही इसमें अपनी cycle को फसाएंग कि खुद बेखुद ऊपर की तरफ lift होने लगती है इस तरीके का gadget important हो जाता है खास तोरपर उन लोगों के लिए जिनकी आप पार्किंग की थोड़ी से समस्या हो साथ ही अगर आप अपनी cycle को एक decorative way में यूज करना चाहते है तो उनके लिए भी ये gadget एकदम perfect रहेगा जिसस की ये सब भी काफी ज़्यादा popular AI है लेकिन अगर आप एक different assistant चाहते हैं तो इस Alfred का इस्तेमाल करके देख सकते हैं दोस्तों इसे खास तोरपर बनाये गया है personal use के लिए जहां पर ये आपको सुबह उठाने से लेकर के काफी सारे काम आसानी से कर सकता है इसमें एक छोटा सा situation में आप इसका इस्तेमाल एक security camera के तौर पर भी कर पाएंगे तो दोस्तों इस तरीके का multi-purpose assistant काफी ज़्यादा बैतरीन होता है और साथी समय के साथ-साथ आप इसे advanced भी कह सकते हैं Mate Hybrid Smart Watch दोस्तों अगर आप traditional watch पहना पसंद करते हैं लेकिन आप चाहते हैं कि उसमें कुछ advanced features भी आपको मिल जाए तो ये gadget खास आपके लिए ही बना है क्योंकि देखने में तो ये आपको एकदम standard watch की तरह लगती है जो की वाकई होती भी है लेकिन इसकी जो screen को बनाया गया है वो touch sensitive रहेगी यानि कि इसकी मदद से आप आसानी से अपने music वेगरा को control कर सकते हैं वहीं दोस्तो इसके नीचे की तरफ आपको body sensors भी देखने को मिल जाएंगे जहां से आप step counter और slip monitor जैसे काफी सारे features का इस्तेमाल कर पाएंगे तो दोस्तो ये घड़ी आपके लिए एक fitness watch की तरह तो काम करेगी ही लेकिन अगर देखा जाये तो देखने में तो ये एकदम traditional watch जैसी ही लगती है तो अगर आप भी traditional होने के साथ साथ थोड़ा सा smart होना चाहते हैं तो एक बार इस watch को try करके देख सकते हैं Razer Siren Elite Mic दोस्तो अगर आप एक YouTube Creator है तो आपके लिए ये माइक काफी ज़्यादा useful हो सकता है क्योंकि sound की quality किसी भी वीडियो के लिए सबसे ज़्यादा माइने रखती है यानि कि अगर किसी वीडियो का sound ही perfect नहीं होगा तो viewers आपकी वीडियो को enjoy नहीं कर पाएंगे तो आप भी अगर एक ऐसे माइक की तलाश में हो जिसका इस्तेवाल आप video creation में कर पाएं तो इस्तेवाल कर सकते हैं इस खास gadget को दोस्तो ये एक ऐसा माइक होता है जहां पर आपको sound में एकदम originality देखने को मिलेगी यानि कि ये किसी भी तरीके का कोई भी ऐसा external filter applied नहीं होने देता है sound में जिससे कि आपकी originality को कोई फर्क पड़े वहीं ये माइक बहुत ही ज़्यादा sensitive होता है जिससे कि आप बारीक से बारीक चीज़ को भी record कर पाएंगे तो इस तरीकी का माइक काफी ज़्यादा बैतरीन हो जाता है और दोस्तों इसमें active noise cancellation जैसे भी features दे रखे होते हैं यानि कि जिस समय आप इसे sound record कर रहे होंगे ये ठीक उसी समय आपके आसपास की भी sound को reduce कर देता है जिससे कि आपकी आवाज एकदम pure way में आपकी viewers तक पहुँच पाए दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा होता हो कि आपको एक ही चेयर पर दिन में बहुत समय तक बैठना पड़ता हो तो एक बर आप इस चेयर को ज़रू try करके देखेगा जो normal chairs market में आती है उसमें app and down के movements तो आपको दे रखे होते हैं लेकिन उससे आपकी sitting position पर कोई भी असर नहीं पड़ता लेकिन अगर आप इसकास चेयर का तो इससे आप ये काम बहुत ही आसानी से कर पाएंगे इसके नीचे के surface को flexible रखा गया है जिससे कि आप इसकी sitting position को बार बार adjust कर सकते हैं वहीं इस चेयर के size को उपर या नीचे करने के लिए एक hydraulic piston भी दे रखा होता है जिसका इस्तिमाल करके आप इस चेयर के size को भी adjust कर पाएंगे दोस्तो अगर आप अपने घर में treadmill का इस्तिमाल करना चाहते हैं तो ये gadget आप ले काफी ज़्यादा बहतरीन होने वाला है क्योंकि normal trademils जो market में आते हैं उनकी problem ये होती है कि वो size में बेहद बड़े होते हैं साथ ही आप आसानी से उन्हें लेकर भी carry नहीं कर सकते लेकिन ये उनसे कहीं ज़्यादा different होता है क्योंकि इसका size इतना ज़्यादा चोटा होता है कि आप उसे fold करके अपने bed के नीचे भी रख पाएंगे वहीं दोस्तो आप इसका इसका इस्तेमाल normal treadmill जैसे ही कर सकते हैं इसके साथ आपको एक छोटा सा remote control मिलता है जिससे कि आप इसकी speed को control कर पाएंगे साथ ही इसमें आगे की तरफ एक छोटा सा stand लगा होता है जहाँ पर आप अपने mobile को भी लगा सकते हैं जिसे कि आप exercise करते वक्त आपनी running statics को भी देख सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके का treadmill size में बेहर चोटा और personal use के लिए एकदम perfect है रेट्रो डख दोस्तो अगर आप अपने mobile phone को as a tv इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये gadget आपके काफी ज़्यादा काम आने वाला है क्योंकि ये एक ऐसा stand होता है जहां पर आप अपने phone को लगा कर as a tv यूज़ कर पाएंगे इसमें external speakers लगे होते हैं जो कि आपकी phone की volume को और भी ज़्यादा extend कर देंगे साथी back side पर भी एक छोटा सा sound box लगा होता है जो कि इसकी आवाज को और भी amplify कर देता है साथी दोस्तों इस gadget को एकदम टीवी वाला look दे रखा गया है जिससे कि आपको टीवी देखने में काफी ज़दा मज़ा आएगा इस gadget के साथ इसमें पीछे की तरफ एक केबल लगाने के लिए एक छोटा सा port दे रखा होता है जहां पर आप इसमें टीवी देखते समय अपने mobile phone को भी चार्ज कर पाएंगे दोस्तों dustbin में हम लोग काफी सारा कूडा डालते हैं लेकिन सुबह के समय जब हमें उसे फेक ना होता है तो वो काफी ज़दा smell करता है जिसकी वज़े से हमें कभी कभी बहुत ही ज़दा उलचान होती है लेकिन अगर आप चाहें तो इस्तिमाल कर सकते हैं इस gadget का जो कि य काम आपका चुटकियों में कर देगा यानि कि यह आपके garbage को पूरी तरीके से sealed पैक कर देता है जिसे कि आप आसानी से उठाकर इसे कहीं भी फेक सकेंगे वहीं दोस्तों dustbin के overflow होने की condition में यह इसका box open हो जाता है और साथ ही उसे फौरन उसी हिसाब से pack कर देगा जिसे कि आप इसे overflow होने की condition में भी यूज़ कर पाएंगे वहीं अगर बात करी जाए यह एडस्टोविन पूरी तरीके से automated रहता है यानि कि trash can भरते ही यह खुद बखुद आपके garbage को पूरी तरीके से seal कर देगा दोस्तो अगर आप कहीं किसी लंबी ट्रिप पर कार से जा रहे हूँ और ऐसे में टार्क के pressure में कोई problem आ जाए तो ये gadget आपके काफी ज़दा कामा सकता है दोस्तो ये एक ऐसा mini tire inflator होता है जिससे कि आप आसानी से इसे tireों में हवा भर पाएंगे अगर बात करी जाए इसके size की तो ये किसी भी normal inflator से बहुती ज़दा कम होती है और इसे इसे इस्तेमाल करना भी बेहद आसान होता है दोस्तो इस device में एक छोटी सी battery inbuilt होती है जिससे कि ये work करता है और साथ ही इसके आगे की तरफ एक छोटी सी screen भी दे रखी गई होती है जहां पर आप अपने car का real time pressure भी चेक कर सकते हैं तो दोस्तो इसके uses और इसकी important को देखते हुए ये gadget काफी ज़्यादा बहतरिन हो जाता है किसी भी car के लिए तो दोस्तो इसके लिए एक like तो यकीनन बनता है तो दोस्तो इस video के अंदर हमने आपको बताएं कुछ ऐसी cool inventions जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी lifestyle को और भी ज़्यादा easy बना सकते हैं तो दोस्तो आपको ये gadgets कैसे लगे ये चीज मुझे comment box में बताना बिल्कुल मत भूलेगा दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो फटाफट इससे like कर दीजेगा और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा ताकि ऐसे ही gadgets के information साब तक पहुंसती रहे और वहीं अगर आप इन में से किसी भी gadget को purchase करना चाहते हैं ये इनके बारे में और भी जड़े information चाहते हैं तो description box में आपको इनके links मिल जाएंगे फिलाल तब तक के लिए हमें इजाजत दीजे नमस्कार दोस्तों जय हिंद